छूट, छूट यानी बट्टा, ठीक, बट्टा यानी discount. हिंदी में छूट, बट्टा और इंग्लिश में से discount कहते हैं। इसमें एक्चुअली क्या होता है कि हम मान लीजिए एक दुकानदार है, दुकानदार कोई सामान लेकर आता है ए दाम पर, ठीक, उसमें वो क्या करता है, अपना खर्चा पानी जोड़कर उसमें बी दाम पे कहता है हम सामान बेचेंगे। फिर कोई ग्राहक आता है, कहता है कि दाम कम करो, और वो सामान जाके बिकता है सी दाम पर। तो ये जिस दाम पे वो खरीदता है उसको कहते हैं क्रय यानी सीपी। जिस पर वो बेचने का दाम लगाता है उसको कहते हैं अंकित, इसको इंग्लिश में कहते हैं मार्क्ड प्राइस। और जिस दस दाम पे सामान बेचता है उसे कहते हैं विक्रय यानी एसपी। अब यहाँ पर वो हमेशा कोई भी आदमी सामान खरीदेगा और जब बेचने के लिए दुकान पे लगाएगा तो दाम बढ़ा कर ही लिखेगा, तो ये दाम हमेशा बढ़ा होता है। और जब हम बार्गेनिंग करने आते हैं, खरीदने आते हैं, तो हम कुछ ना कुछ उससे दाम कम कराते हैं, या कभी बाजार में लिखा होता है सेल है, discount है, तो यहाँ पर जो भी प्रतिशत आता है, मान लीजिए वो क्यू परसेंट है, तो वो हमेशा घटा के होता है, और यहाँ वो बढ़ा के लिखता है तो वो पी परसेंट हमेशा प्लस में रहता है। तो यानी किसी भी दुकानदार में खरीदारी और बेचने के बीच में दो तीन चरण होते हैं। क्लियर है? अब अगर हम सिंपल देखें जाए कि अगर ये discount नहीं है तो ये मेरा क्या चीज़ है कि अगर मान लीजिए कोई दुकानदार एक मान लीजिए कैप को पाँच सौ रुपये की लाता है, पाँच सौ रुपये की वो खरीद के लाता है, तो उसका क्रय यानी सीपी जो हो गया वो कितना हो गया, पाँच सौ रुपये हो गया, ठीक। और मान लीजिए उसने उसको बेचा सात सौ रुपये में, ये इसका विक्रय हो गया, विक्रय का दाम, यानी उसने उसको बेचा कितने में, ये उसने उसको खरीदा और ये उसको बेचा। तो अब बेचने वाला दाम ज़्यादा है कि नहीं, तो उसको लाभ हो रहा है। लाभ को अंग्रेजी में बोलते हैं profit. क्या बोलते हैं? Profit. तो सात सौ में से ही तो पाँच सौ घटाओगी, तो यानी दो सौ रुपये का उसको लाभ हो गया। क्लियर? तो यानी लाभ का सूत्र मेरा क्या हो गया, विक्रय में से क्रय घट गया।
यानी profit is equal to S P minus C P. इतनी बात समझ में आ गई, क्योंकि discount और छूट को समझने के लिए पहले इसको समझना ज़रूरी है। इसके बाद अगर मान लीजिए वही कोई आदमी उसी टोपी को पाँच सौ रुपये में खरीद रहा है, अब कोई आदमी आया और उसने उसको उसका दाम केवल चार सौ रुपये में खरीदा, मतलब बेच, उसने उसको चार सौ में बेचा, उसने उसको सौ रुपये कम दिए। अब उस दुकानदार का यहाँ पे क्या हो गया, नुकसान हो गया, यानी हानि हो गई, और इसको कहते हैं loss. तो अब यहाँ ये बड़ा है और ये छोटा है, तो हम S P minus C P थोड़ा लिखेंगे, चार सौ में से पाँच सौ थोड़े घटता है। हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, C P minus S P, यानी पाँच सौ में से चार सौ रुपये घट गया और उसका नुकसान कितने का हो गया, सौ रुपये का। ये अच्छी तरह समझ में आ गया। तो यानी जब जो विक्रय का दाम है ये मेरा कम होता है, विक्रय का दाम कम होता है तो वहां पर क्या होती है, हानि। ठीक, अब इसके बाद यहीं से जुड़ी हुई चीज आती है लाभ प्रतिशत और हानि प्रतिशत। लाभ प्रतिशत का सूत्र हो जाता है जो भी लाभ आया बटे जितने में हमने सामान खरीदा, यानी क्रय मूल्य, ठीक है, गुणे सौ। इसी तरह से हानि प्रतिशत है तो ऊपर हम हानि लिख लेंगे बटे क्रय मूल्य और गुणे सौ। ठीक, अब यहाँ पर हमारा लाभ कितने का था, दो सौ रुपये का, और क्रय मूल्य कितना था, पाँच सौ रुपये। तो ये तुम्हारा लाभ प्रतिशत आ गया। और इसी तरह से अगर हम हानि प्रतिशत निकालते हैं तो सौ रुपये की हानि थी और क्रय मूल्य पाँच सौ और ये सौ, तो इस तरीके से हानि प्रतिशत और लाभ प्रतिशत निकाला जाता है। ठीक, अब अगर इसकी ट्रिक देखें, इतना लंबा हमसे नहीं निकलता, ठीक, तो इसकी अगर हम ट्रिक निकालना चाहें तो सीधी ट्रिक क्या होती है कि लाभ प्रतिशत बराबर सौ प्लस लाभ गुणे क्रय मूल्य बटे सौ। ठीक है, या इसको छोड़ दो, पहले अभी हमारे बट्टे पे जो मेरा मुख्य टॉपिक है। ठीक, बट्टा में क्या होता है कि हमेशा हम दाम घटाते हैं, दुकानदार से कहते हैं कि मेरा दाम कम कर दो, ठीक, तो हमारा हमेशा उसमें हानि वाला जाएगा।
जैसे मान लीजिए अगर कोई चीज़, कोई कैप है जो कि बारह सौ रुपये की खरीदी गई, बारह सौ रुपये की खरीदी गई और वो किसी ग्राहक को ग्यारह सौ रुपये में बेच रहा है और हमसे कहा जाए कि उसका छूट प्रतिशत निकालो। क्या निकालो? छूट प्रतिशत। तो पहले हम उसकी छूट निकालेंगे, यानी उसने उसको कितने रुपए छोड़ा, यानी बारह सौ में से ग्यारह सौ घटाया, यानी सौ रुपये। यानी सूत्र यहाँ पे क्या हुआ? C P minus S P, अर्थात छूट का सूत्र क्या हो गया? क्रय में से विक्रय को घटा दिया, तो हमारा छूट का जवाब आ जाता है। अब अगर हमें छूट प्रतिशत निकालना है तो जैसे हमारा ये वाला छूट था, तो छूट बटे क्रय दाम गुणे सौ, जैसे इस ये वाला सूत्र था हानि प्रतिशत हानि बटे क्रय मूल्य गुणे सौ, वैसे ही ये सूत्र। तो छूट में मेरी कितनी आई? सौ रुपये, और क्रय मूल्य कितना है मेरा? बारह सौ और गुणे सौ, ये दोनों जीरो कट गए। तो चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, चार तीन बारह, तो पच्चीस बटे तीन प्रतिशत की छूट हो गई। ठीक है। अब इसमें इसी तरीके से मान लीजिए अगर वो बंदा इसमें मिला जुला अगर ले लें कि अगर कोई कैप हो बारह सौ रुपये की खरीद रहा है और उसमें वो दाम बढ़ा के चौदह सौ रुपये अंकित कर दे रहा है, ठीक, उसके बाद वो कहता है कि हम वहाँ पे पाँच परसेंट की छूट दे रहे हैं, तो वो सामान कितने में बिकेगा, अगर हमको ये निकालना है। ठीक है, तो अगर यहाँ पे देखा जाए कि बारह सौ रुपये का वो सामान था, यानी सामान का क्रय दाम कितना हो गया? बारह सौ रुपये। हम्म, और चौदह सौ उसकी अंकित दाम है, अंकित का दाम कितना है? चौदह सौ। अब छूट देने के बाद कितने में बिकेगा? तो छूट प्रतिशत बराबर छूट बटे क्रय गुणे सौ।
हंड्रेड
तो यहाँ पे छूट प्रतिशत कितनी आती? पाँच परसेंट। और ये छूट हो गया। यहाँ पर क्रय में आप ये विक्रय अंकित वाला दाम लिखेंगे तो ये चौदह सौ हो जाएगा गुणे सौ। तो छूट आपने निकाली तो पाँच गुणे चौदह सौ बटे सौ, तो चौदह पंचे सत्तर रुपये की छूट हुई। तो उसने वो सामान कितने रुपए में बेचा? तो जब आप विक्रय करेंगे तो ये आपका अंकित वाले में से छूट को आप घटा देंगे। तो चौदह सौ में से सत्तर रुपये आपने घटा दिए, तो ज़ीरो, दस में से सात गया तीन, तेरह सौ तीस।
तेरह सौ तीस।
लेकिन अभी भी आप दुकानदार को देखिए मुनाफा ही हो रहा है। तो असल मुनाफा क्या है? क्रय, विक्रय में से क्रय घट गया, विक्रय में से, तो विक्रय आपका कितना है? तेरह सौ तीस, और क्रय आपका कितना है? बारह सौ रुपये। तो आपको अभी भी एक सौ तीस रुपये का दुकानदार को फायदा हो गया।
एक सौ तीस।
तो जब दुकानदार अंकित का दाम, अंकित मूल्य बढ़ा के भी लिख रहा है, छूट देने के बाद भी दुकानदार को मुनाफा हो जाता है। और यही आजकल पूरे बिजनेस की नींव है कि छूट देने के बाद भी दुकानदार किस तरीके से ग्राहक से मुनाफा कमा लेता है।
कमा।
अब अगर हम यहाँ से ये निकालना चाहें कि दुकानदार को कितने परसेंट का मुनाफा हुआ, दुकानदार को कितने, तो वही आपको जो भी मुनाफा लाभ प्रतिशत निकालना है, ठीक है, तो आपको लाभ प्रतिशत कितना हो रहा है?
परसेंट कमा।
एक सौ तीस रुपये का। लेकिन अब यहाँ पर नीचे जो मेन दाम है वो आप कितना लिखोगी? बारह सौ गुणे सौ, तो ये आपको आ गया एक सौ तीस बटे बारह, तो दो छंग बारह, दो पंचे दस, दो छंग बारह, छः एक कम छः, ज़ीरो और सिक्स एट जा फोर्टी, तब भी उसे दस परसेंट तक का मुनाफा हो गया। ये पूरा ओवरऑल कैलकुलेशन छूट के अंदर होता है।